बटना में दिन्दा हाड़े दो यूबकों को अग्याद बदमाशुने मारी गोली गंबीर हालत नस्पताल में भरती कराया जांच मुझटी पुलिस गैंक्स्टर काला जठेडी को सोनी पत लेकर पहुंची दिली पुलिस मां के अंतिल संसकार में शामिल होने के लिए पठियाला हाउस कोट में दी पेर रोल बेंगलूरू में एक छात्र ने कॉलेज में एंट्री नहीं देने पर सुरख्शागाट पचाकु से क्या हमला नशे की हालत में दोस्तों के साथ कॉलेज महुच आता लखनव में गुलाला घाट पर पुलिस और बदमाशों के मुनभेड एक बदमाश को गोली लगी अस्पिताल में भरती ठाकर गंज यो पुलिस थाना इलाके का मामला फाजल का पुलिस ने चोरों के गिरों का भान्डा फोर किया गिरों के चास अदस्यकों किया गिरफता दोसों से ज़्यादा वारदातों को दे चुके थे अंजा दिलंगाना एंटी नार्कोटिक्स ब्योरो और पुलस ने हैदरबाद में ड्रुग तसकरों का किया भानदा फोर तीन तसकरों को पुलस ने किया अरेस्ट शिक्षन संस्थानों में बेच रहे थे ड्रुग्स पुंबई के एंज़ी आचारे और डीके मराथे कॉलेज में टीशिट फटी जीन्स पहनने पर बैन इससे पहले कॉलेज ने कैंपस में बुर्का पहनने पर लगाई थी पाबंदे जवाहर माउंटेने रिंग एंड विंटा स्पोर्ट इंस्टिूट की टीम ने लदाख में क ट्रेनिंग लदाख रीजन की चार चूटियों को फत्य किया सूरत के हरीपुरा में विदाता इंडस्ट्रीज कॉम्पलेक्स में अजगर देखने गमें मचा हर कंप जीव दया स्वें सेवकों ने पहुँच कर पांच वीट लंबे अजगर का रेस्क्यू किया बिहार में पुल तूटने का सिलसला जारी चपरा के बनियारपुर में गंदक नदी पर बना पुल तूटा वेहार के एक और पुल पर मंड्राय तूटने का खत्रा डबरा नदी पर बना मलाही पुल के उपरे हिस्से में आई दरा असम के नागाओं में भारी बारिश के बाद पुल तरकी प्रमुकनदियों का जलसतर बढ़ा तुरपुरा के अगरतला में भारी बारिश से ढाग अच्चा मकान हासे में पती पत्नी की मौट 6 महीने का बच्चा घायर धर्मटीला के मेगली पारा गाओं का मामला राजस्तान की जैपुर में भारी बारिश के बाद बि झाल